श्री सायनात महाराच अपने समय में भक्तों के द्वारा बिवन्न रूपों में पूजित हुआ करते थे। कुछ लोग उन्हें श्री दतात्रे मानकर उनका अवधूत रूप में पूजन किया करते थे। जब भी भक्तों को किसी सद्गुरु का सनिध मिलता है तब वे नाकेबल उनके रूप का वर्णन करते हैं, अबितु उनके दिव्य गुणों का वर्णन भी करते हैं। इस मंत्र में स्विशाई की दिव्य महानता उनकी करुना और उनके आवधुत रूप का वर्लम किया गया है। जय जय साई महंतम जय जय करुणा निधानम् जय जय साई महंतम् जय जय करुणा निधानम् जय जय अवधुतरूपम् जय जय अवधुतरूपम् जय जय साई महंतम् जय जय करूना निदानम् जय जय साई महंतम् जय जय करूना निदानम् जय जय साई महंतम् जय जय करूना निदानम् जय जय थाई महन्तम जय जय करून निदानं जय जय साई महन्तम जय जय करून निदानं जय जय अवधुतरूपम जय जय अवधुतरूपम जय जय साई महंतं जय जय करून निदानं जय जय साई महंतं जय जय करून निदानं जय जय साई महंतं जय जय करून निदानं जय जय अवधुत रूपम्, जय जय अवधुत रूपम्, जय जय साई महंतम्, जय जय करूण निदानम् जय जय साई महंतम्, जय जय करूण निदानम्, जय जय अवधुत रूपम्, जय जय अवधूतरूपं जय जय साई महंतं जय जय करूना निदानं जय जय साई महंतं जय जय करूना निदानं